comedian Kapil Sharma se aisi उम्मीद नहीं थी, लेकिन जो हुआ उस पर बात करना बहुत ज़रूरी है। 19 जनवरी साल 1990 के दिन कश्मीर के इतिहास का सबसे काला अध्याय लिखा गया। अपने घर से ही कश्मीरी पंडितों को बेदखल कर दिया गया। बात इतनी पुरानी हो चुकी है कि आज की पीढ़ी को तो इसकी सच्चाई भी नहीं पता होगी, लेकिन जिस पर बीता है उनकी यादों में आज भी इसका दर्द बिल्कुल ताज़ा है। अब इसी घटना पर एक फिल्म बनी है जिसका नाम है the Kashmir files. Vivek Agnihotri की इस फिल्म में अनुपम खेर, मिथुन चक्रवर्ती और पल्लवी जोशी जैसे दिग्गज स्टार्स हैं, लेकिन फिर भी इस फिल्म के बारे में कोई चर्चा नहीं हो रही है। मीडिया के बड़े-बड़े चैनल्स इस फिल्म पर शांत हैं। फिल्म की रिलीज रोकने के लिए इस पर केस तक कर दिया गया है, लेकिन इस बीच एक बहुत बड़ा आरोप कपिल शर्मा पर भी आ लगा है। Kapil Sharma show टेलीविजन का सबसे बड़ा शो है और इस बात को बिल्कुल नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। बॉलीवुड में ये तक माना जाता है कि अगर फिल्म को हिट कराना है तो आपको Kapil Sharma show के आगे माथा टेकना ही होगा। हर बड़ी फिल्म का प्रमोशन कपिल के शो पर होता ही है, लेकिन इसके बावजूद the Kashmir files का प्रमोशन इस शो पर नहीं किया जा रहा। जब यही बात एक शख्स ने कपिल शर्मा को ट्विटर पर टैग करते हुए विवेक अग्निहोत्री से पूछी तो अग्निहोत्री ने इस पर जो जवाब दिया वो काफ़ी हैरान कर देने वाला है। विवेक अग्निहोत्री ने अपने ट्वीट में लिखा, उस शो में हमें बुलाने से इनकार कर दिया गया क्योंकि हमारे पास कोई बड़ा कमर्शियल स्टार नहीं है। अग्निहोत्री ने अपने अगले ट्वीट में लिखा, मैं खुद कपिल शर्मा का बड़ा फैन हूं, लेकिन ये सच है कि उन्होंने हमें अपने शो पर बुलाने से मना कर दिया क्योंकि हमारी फिल्म में कोई बड़ा स्टार नहीं है। बॉलीवुड में नॉन स्टारर डायरेक्टर्स, राइटर्स और अच्छे एक्टर्स को किसी लायक नहीं समझा जाता है। विवेक अग्निहोत्री के इस खुलासे से लोग हैरान हैं। अगर वाकई कपिल और उनकी टीम ने the Kashmir files के प्रमोशन से इनकार किया है तो ये बहुत बुरी बात है। फिलहाल इस पूरे मामले पर आप क्या कहेंगे? अपनी राय हमें कमेंट में दीजिए और ज़्यादा ऐसी अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।